अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, XHealthcare में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हकीम खान। और दोस्तों आज इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में, जो कि है झाइयाँ। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारी महिलाओं को या फिर जो है पुरुषों को भी झाइयों की समस्या होने लगती है। और ये समस्या कब होती है? ये समस्या आप लोगों को औरतों में उस समय दिखाई देती है जब या तो आपकी वाइफ प्रेग्नेंट होती है या फिर बच्चा होने के बाद आपको ये झाइयों की समस्या औरतों में आम दिखाई देने लगती है। क्योंकि ये समस्या इतनी नॉर्मल है, अक्सर लोग महिलाएं जो है डिप्रेशन का शिकार हो जाती है इस चीज़ की वजह से, क्योंकि महिलाएं अपनी जो है खूबसूरती पर बहुत ज़्यादा निर्भर करती है और उनको खूबसूरत रहना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। लेकिन वो जब ये समस्या हो जाती है तो इसका बहुत सारे इलाज कराती है, बहुत सारी मार्केट से ट्यूब लाती है। और मार्केट की ट्यूब क्या होती है कि कुछ समय के लिए आपको ठीक कर देती है, लेकिन उसके बाद फिर से ये झाइयों की समस्या बनी रहती है, फिर से हो जाती है। और तो आज मैं इसमें एक परमानेंट सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ आप लोगों को झाइयों से निपटने के लिए। लेकिन उससे पहले मैं आपसे बताऊंगा कि इस आखिर झाइयाँ होती क्यों है, किस चीज़ की वजह से झाइयाँ होती है। दोस्तों झाइयाँ होने का एक सबसे बड़ा कारण है खून की कमी, या फिर एनीमिया कह लीजिए, या फिर हीमोग्लोबिन की कमी कह लीजिए। जब आपके अंदर खून नहीं होगा तो आपको झाइयाँ होना बहुत ही आम बात हो जाएगी और ये आपको जो है जाएगी नहीं जब तक आपके अंदर प्रॉपर मात्रा में खून नहीं होगा। तो अगर आपको झाइयों की समस्या हो रही है तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो आपकी डाइट अच्छी हो जानी चाहिए। आप जो है अपनी डाइट में दूध को इंक्लूड कर लीजिए, ठीक है। आज के साथ साथ आप जिन फूड्स में आपको जिंक होता है उन फूड को इस्तेमाल कीजिए, और शायद विटामिन ए वाले फूड्स आपको ज़्यादा इस्तेमाल करने पड़ेंगे, ठीक है। तो मतलब फ्रूट्स आपको जो है इसमें जो है अच्छे फ्रूट्स जो है खाने होंगे, तभी आपकी जाकर ये झाइयाँ दूर होगी। अब बात करते हैं सॉल्यूशन की। तो दोस्तों सॉल्यूशन के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि क्या आपको सॉल्यूशन इसका है। इसका सॉल्यूशन के लिए आपको करना होगा, आप जो है उड़द की दाल आपने सुना ही होगा, देखी भी होगी, आपके अक्सर घर में हम उड़द की दाल बनाते हैं। तो ये ऐसी उड़द की दाल होती है। तो ये आपको ले लेनी है, 2 चम्मच उड़द की दाल ले लीजिए, धुली हुई ले लीजिए या फिर बिना धुली ले लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसको आप आधा कप दूध में, यानी कम से कम जो है 20 से 25-30 ग्राम दूध में डालकर रख दीजिए, रात को रख दीजिए आप इसको। और इसको क्या करना होगा आपको मॉर्निंग में जब आप देखोगे कि तो ये दाल फूल जाएगी, इसका आपको पेस्ट बनाना होगा। पेस्ट बनाने के बाद आपको जो है इस दाल को अपने चेहरे पर लगाना होगा मॉर्निंग में, ठीक है। चेहरे पर लगाने के बाद आप देखोगे कि ये दाल आपकी जो है 15 से 20 मिनट तक जो है इसको लगाए रखने देना आपको। इसके बाद इसको नॉर्मल पानी से धो सकते हैं। धोने के बाद आपको एक और काम करना होगा, अब आपको धोने के बाद इसको आपको संतरा लेना है। संतरा आपको चाहे तो उसको खा लीजिए। खाने के बाद जो उसका छिलका होता है उसके अंदर वाले हिस्से में, बाहर का हिस्सा नहीं, बाहर का नहीं, अंदर वाला जो वाइट वाइट सा हिस्सा होता है उसको आपको रगड़ना होगा अपने चेहरे पर, ठीक है। और वो 5 से 7 मिनट या 10 मिनट तक आपको रगड़ना होगा। और उसके बाद रगड़ने के बाद आपको जो है 1 से 2 मिनट तक छोड़ देना है, यानी टोटल मिलाकर 10 से 15 मिनट तक आपको वो प्रोसेस करना होगा। उसके बाद आपको जो है इसको धो लेना है। ऐसा प्रोसेस आपको लगातार 15 से 20 दिन करने के बाद आपका चेहरा बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, झाइयाँ ख़त्म हो जाएगी और आपका चेहरा पुरानी उसमें आ जाएगा रंगत में जो आपका पहले था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो को देखकर फ़ायदा उठा सके। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों कर लीजिए। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए आपका।